यूपी की राजनीति में इस समय हलचल देखी जा रही है। लोकसभा चुनाव से पहले samajwadi party के भीतर विवाद लगातार बढ़ता जा रहा है। akhilesh yadav को एक और बड़ा झटका लगने जा रहा है। दरअसल swami prasad maurya के samajwadi party के राष्ट्रीय महासचिव पद से इस्तीफा देने के बाद उनके अगले कदम को लेकर तमाम चर्चाएं हो रही थी, लेकिन अब उनके अगले कदम से सपा को बड़ा झटका लगने वाला है। swami prasad maurya अपनी नई पार्टी का ऐलान करने जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक swami prasad maurya 22 फरवरी को अपनी नई पार्टी का ऐलान करेंगे। swami prasad maurya ने कहा है कि अब 22 फरवरी को नई पार्टी के गठन के साथ ही आगे की दिशा तय होगी। पिछड़े दलित अल्पसंख्यक समाज की लड़ाई को आगे बढ़ाऊंगा। साथ ही कहा, सपा से अब राह जुदा हो रही है तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इंडिया गठबंधन में शामिल होकर या बाहर से उसका समर्थन करूंगा। बताया जा रहा है कि 22 फरवरी को दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में रैली को संबोधित करेंगे। swami prasad maurya की पार्टी का नाम राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी होगा, ऐसा कहा जा रहा है। सोमवार को सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने पार्टी का झंडा लॉन्च कर दिया है, जो कि नीले, लाल और हरे रंग को मिलाकर बनाया गया है। आपको बता दें कि swami prasad maurya akhilesh yadav और samajwadi party से पूरी तरह से अलग हो गए हैं। उन्होंने मंगलवार को पार्टी की प्राथमिक सदस्यता और विधान परिषद सदस्य के पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा है कि मैं पद के लिए ना कभी आया हूं और ना गया हूं। मैंने उनका लाभ का पद भी वापस कर दिया है। पद आता जाता है लेकिन विचारधारा टिकाऊ होती है, इसलिए विचारधारा से कोई समझौता नहीं। मंगलवार को सपा प्रमुख akhilesh yadav को भेजे पत्र में swami prasad maurya ने कहा कि आपके नेतृत्व में मुझे सौहार्दपूर्ण वातावरण में काम करने का अवसर प्राप्त हुआ। आपसे 12 फरवरी को हुई वार्ता और 13 फरवरी को भेजे पत्र पर किसी भी प्रकार की वार्ता की पहल न करने के फलस्वरूप मैं सपा के प्राथमिक सदस्य से भी इस्तीफा दे रहा हूं। इसके साथ ही विधान परिषद के सभापति को पत्र भेजकर एमएलसी पद से इस्तीफा दिया है। akhilesh yadav को भेजे पत्र में यह भी कहा गया कि मैं सपा के प्रत्याशी के रूप में विधान परिषद में निर्वाचित हुआ हूं। चूंकि मैंने सपा की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है, इसीलिए नैतिकता के आधार पर इस पद से भी इस्तीफा दे रहा हूं। स्वामी प्रसाद ने बातचीत में कहा है कि अब 22 फरवरी को नई पार्टी के गठन के साथ ही आगे की दिशा तय होगी। पिछड़े दलित अल्पसंख्यक समाज की लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए मैं कदम आगे बढ़ा रहा हूं। swami prasad maurya ने इस दौरान ये भी कहा है कि मैं लोकतंत्र और देश को बचाने के लिए समान विचारधारा के लोगों के साथ काम करूंगा। samajwadi party से अब राह जुदा हो रही है तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इंडिया गठबंधन में शामिल होकर या बाहर से उसका समर्थन करूंगा। akhilesh yadav का समाजवादी सामने आ गया। खैर, इस खबर में इतना ही। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म।